खबर जांजगीर चांपा जिले के बलौदा थाने से, जहां पर बीते कुछ दिनों पहले उमाशंकर यादव की धारदार हथियार से हत्या कर दी गई थी। आपको बता दें कि उमाशंकर को घायल अवस्था में सीएचसी बलौदा पहुंचाया गया था, जहां डॉक्टर ने उमाशंकर को उपचार के दौरान मृत घोषित कर दिया गया। पुलिस ने इस पूरे मामले की तह तक पहुंचने के लिए कार्रवाई शुरू की और पुलिस ने कार्रवाई करते हुए संदेह के आधार पर दो लोगों को पकड़ा और उनसे पूछताछ की। पुलिस द्वारा पूछताछ करने पर पूरे मामले का खुलासा हुआ। घटनास्थल में रावण दहन के लिए जा रहे राम लक्ष्मण की टोली के साथ मृतक उमाशंकर और आरोपी एवं अपचारी बालक भी उपस्थित थे, जो अन्य लोगों के साथ नाचते गाते जा रहे थे। नाचने गाने को लेकर धक्का मुक्की हुई और विवाद इतना बढ़ गया कि दोनों आरोपियों ने उमाशंकर के चाकू से वार कर दिया, जिस कारण वो घायल हो गया और उमाशंकर को घायल अवस्था में देख वो दोनों मौके से भाग छूटे और वारदात में उपयुक्त किया गया धारदार हथियार भी झाड़ियों में फेंक कर निकले। बाद में पुलिस ने पूरे मामले का खुलासा कर दिया है। पुलिस ने पूरे मामले का खुलासा करते हुए आरोपी अमन उर्फ आशु निवासी पीपानार भाटपारा तथा सीपत तथा अपचारी बालक को गिरफ्तार कर जुडिशरी रिमांड और बाल संप्रेक्षण गृह भेज दिया है।